तर पहला टपा मनझे लिब्रलाइजेशन उधारी करण ठीक है उधारी करण मनझे का है कि जे कही निरबंधा है जे कही कंट्रोल सा है ते कमी करण है यह प्राइवेट सेक्टर आए तो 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 प्राइवेट अर्थेवेवेवसे मदे भाग घेनाचा मारगा है, त्या मारगाच्छ उधारी करण कशा प्रकारे करावा। है अपन केले। आनि प्राइवेट सेक्टर साथी अर्थेवेवसे मदे येना साथी जे काही निरिभनिधा है। त्य सगे अपन हाव HR कमि केले, हाव lagi रद केले। सग्यत महतोच मंझे जे लाइसेंस राज आ होता, लाइसेंस राज, हे आपन रद्ध करूं टाकला, आणि त्या सोबद सोबद जे फेवरेबल बिजनेस एंवर्मेंट पाई जे, एक चांगल वातावरन पाई जे, अर्थेवेवसेला प्रोग्रेस करना साथी, काजी श्यत्र एंवर्मेंट आपन तयार करना सुरूवरत केली, यहला आपन मनटो लिब्रलाई जे जे उद्धारी करनन, त्या सोबद सोबद आपन डुसरा मार्ग का गेतला, तर तेला आपन प्राइवेटाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन मनझे का है, कि तु मला संगितला होतामी कि उद्योक्षित्रा मदे सग्यात मेजर जो प्लेयर होता तो उता पब्लिक सेक्टर तर जय कंपने होते तर सरकार नी ओन के लिले होते तरकार चाहे मालकी चाहे तरना आपन भणाई चो पब्लिक सेक्टर अंडर्टेकिंग्स मा यहांसर खाजगी करण मंझे का है एक तर फिता थे खाजगी करण चे बरेट्स वेगविग यहांसर थे फब्लिक सेक्टर अंडर्टेकिंग्स मदे खाजगी लोक आहे तो तैंचर जे पार्टिसेपेशन आयतें सभाग आहे तो वाड़वने यहांसर अंडर्टेकिंग्स मालकी आहे ती फक्त गवर्रण्यमें प्रति राश्ट्री एकरन् जेवा संपुर्ण तो उद्योग शासन विकत घ्योंगे तो तेला आपने प्राश्ट्री एकरन् जातू तेला आपने प्रति राश्ट्री एकरन् संपूर्ण मालकी 100% ownership ही प्रावेट सेक्टर ला दिली जाते यहला आपन मन्टो प्रावेटाइजेशन चो एक हाँ प्रकार आहे डीनाइशनलाइजेशन आणि जो सग्यात फेमस आणि जो सग्यात मोठा प्रमानात आपन वापर ला त्या मार्गास नावा है थीक है डिसिन्वेस्मेंट मन्जे का है की अप्टू 51 टक्के मालकी ही सरकार ने स्वताजव ठेवावी आणि बाकी सर्व मालकी खासगी शेत्राकडी चाल ली जाई ठीक है आतो 51 टक्के मालकी बन्जे का है सरकार कड़े फक्त मैनेजमेंट कंट्रोल रहील सरकार फक्त तेजर जे मैनेजमेंट आहे ते कंट्रोल करेल बाकि सर्वचे सर्वगोष्टी एक खाज़ी चित्राकर चाल ले आतुए आणि हाज मार्गा आहे तो आपड खूप मोठा प्रमाणा मदे अमजे वापर लाओता या कामा साथी 1139 मदे सी रंगराजन समीती आपन नेमली होती 1139 मदे फक्त तीन सेक्टर तुम्ही स्वताज़ाव ठेवा फक्त तीन सेक्टर है पबलिक सेक्टर आसुद्या आणि बाकि चा सर्वग सेक्टर मदे तुम्हीं डिसिन्वेस्ट्मेंट करूं टाका मत एंचा सांगणा नुसार आपन डिसिन्वेस्ट्मेंट कमिशन पहला डिसिन्वेस्ट्मेंट कमिशन आपन एकुण शे शाहनव मदे रंगराजन समीती चा शिफार रिसिव नुसार आपन लागू केला आणि तेचे जे अद्ध्यक्षय होते श्री जीवी रामकुरुष है अपने डिसिन्वेस्ट्मेंट कमिशन चे अध्यक्षय होते पहला डिसिन्वेस्ट्मेंट कमिशन चे तर डिसिन्वेस्ट्मेंट कमिशन काय कर रहा है सांगा है कि कशा बद्धति ने अपन जे सरकारी कंपन आ है तेनसा डिसिन्वेस्ट्मेंट क्यों तेनसा खासगी कर कशाप्रकार केलो पाजल लिब्राक्राइजेशन आपण सम्दुन गैतल brag प्राइडाईजेशन आपण सम्दुन गैतल्गे और जो गलोबालाईजेशन ठीकенного सांग्परा है प्रापर शब्दा असल जागतिक अर्थ व्यवस्थी संलग न रोने एले आपन मन रोने एले करा कि एले आपने होगी बार्तली आढ़ा कर पिल याज़ेशन याज़र कि अर्थ पुस्त कर शोपय ग्लोबिंवस्थṁ झागी है व्याज़ mobile karma एक शब्द हा है तो मैं लुकलाइजेशन लुकलाइशन मैं बंगे का है कि लुकल लेवला लुकल लेवला लुकलाइजेशन एक प्रोडुक्ट यह प्रोडाक्ट पी का लोकली लुकल्मा त्यार होतो और Dehou कर आघरो और कर थम तुम्चा गल्ली मदे के तुम्चा गावा मदे तो वीखतो त्या पाणिपूरी वाला ची तुम्चा गावा बाहेर आज बात ओडख नसते यहला आपन मन्टो लोकलाइजेशन ठीक है आणि यहचा विरुद्ध यहचा विरुद्ध जगाचा पाठीवर जागती करते वेव करने कि वह जगाचा कुण्टाई काना को परेतुन इमपोर्ट करने जगाचा कुट्लाई काना को परेमदे एकस्पोर्ट करने यह सगया गोश्टी इन्ना आपड मन्टो ग्लोबालाइजेशन जागती की करना आशी कुट्ले प्रकरची सीमा सा रहत नहीं ठीक है आज़ा तो मझें इंटरनाश्ट्राइजेशन की वहां अंतर राष्ट्री करण अंतर राश्ट्री करण मझे काई कि जोहां दोन देश आर्थिक दुरुष्टे आयकत रहेत अंड त्या दोन देशांद मधे सर्वप्रकर्च देवान गेवानी कुप मुक्त पणे कुप खुले अंतर राष्ट्री करण मझेन, मनी, मशिनरी, मटेरियल या सर्वप्रकर्च देवान गेवान खुप मुक्त पद्ध दिने होत तेवा अपन्टिला मन्टो इंटरनाश्ट्राइज़ेशन की वहां अंतर राष्ट्री करण मा त्या साथी दोन देशांना एकत्र आव लागता वेगुगे करार करावे लागतात तेवा कुठे त्या दोन देशां मदल्या जा भोगोलिक सीमा आहेत त्या नस्ट हो शकतात ठीक है आणि यचा उच्चा अंक जर आपन बगितला यचा जर सग्यात मोठा रूप जर आपन बगितला तर त्या ग्लोबलाईज़ेशन आहे अंतर्राश्रिय करण मदे किवा इंट्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्रा देशान चा जा सीमा आहे त्या धुशर होता त्या नस्ट होता आणि मेन मनी मशिनरी आणि मटेरियल यांचा मुक्त प्रवाह जगे चा एका को परेतु जगे चा दुशरा को परें परनत मुक्त परने होतो ग्लोबालाइजिशन हे गड़ों आने ची गरज नाही आटमेटिक लिते होता त्याला साथ कोण देटह त्यात तंत्रध ज्यान misinformation technology कम्मिनिकेशन टेक्नोलोजी यह जी लेटेस्ट टेक्नोलोजी आहे ती त्या ग्लोबालाजेशन ला साथ देते संपुर्ण जगाचे आर्थे व्यवस्ता एकत रहेता था ठीक है आता मी तुम्हाला काही निवड़क उधराना देतो तेचा उरुन तुम्हाला समझेल की ग्ल अवेलेबल होतील खुब इजीले अवेलेबल होतील उधर नार था जीन्स जीन्स हा ग्लोबालाजेशन प्रोडक्ट आहे तुम्ही जगह चा कुंटे ही काना को परेज्जा तुम्हाला जीन्स गतलला वेक्ती क्यों कुंटे दुकरत तुम्हाला जीन्स आवेलेबल हुई बरोबर तर बर्गर अंतर रश्य पातेगर बर्गर तुम्हाला कुठाई आवेलेबल हुईल कोक किवा कोका कोला थीक है किवा पीजा एक गुगल ची एक अड़ोटे जाली उती तुम्हाँ भगीतली असेल तर तच्या मत तो वेकती पीजा नियर मी असा सर्ज करतो आणि तो पीजा अवेलेबल हुँज आतो तुम्ही कॉंटे कॉंटे आशे उधरना दिव शकता का जे ट्रूली ग्लोबलाइज प्रोड़क्ट सा है तुम्ही आसा एका दे प्रोड़क्ट से उधरना दिव शकता का वाटर बॉटल किवा आपन बिसलरी मनुशकतो एकार थाने बिसल ठीक है आता तुम्ही दखा पार्णा ची बाटर मन्ट ड की विसलरी मतला लिदा civर्णफ सा है ज itt प्रत्ये कंपटार च्या अच्या ड्खा दुक्टी सम naprawdę अनधे बाटर कैना सो अना हुद पने आपने तुन्डा तुन निकता कि आरे दादा एक विसरी चे पटल जाबर ग्लोबलाइजेशन कि वा जागती की करणा मुए जा अपले बहुतीक सीमा है कि वा भॉगूलिक सीमा है तुन दूसर जलले आहे अने तुन्ड नुस्त प्रोड़क्टस नहीं यवड़ा दक्षाद गया फक्त प्रोड़क्टस नहीं तर में मनी मशिनरी मटेरियल ये जे उत्पादनाचे जिवड़े ही स्त्रोत आहे त्या गटकJesus free flow यहा जया जागतिकी करणा में। काल्या सगया जया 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 करणा मन्चे काल लिब्रयाईजेशहन प्राईजेशन और गलोबराईजेशन जेतीनी संकल कils प्रश्ण पर संबंद काय परस पर संबंद काय आए अचा प्रकर्चा एक प्रश्ण आला होता तो लिबरलाइजेशन ही जर दिशा आसेल तर प्राइजेशन हा त्या दिशे कड़े जानारा मारगा आहे आणि ग्लोबलाइजेशन है अंतिम लक्ष आहे का मतला है अंतिम परस संबंद आ है अंन्यन थुम्हलसे स्थ लिखे हैं कि छृजल ग्लोबल्स beryचेशन हे जर प्राइजेशन है ठीक HOL? तर त्या कडई जाने सा्थि जो मार्ग है तो आई प्राइवीटाइजेशन'm ठीक HOL? प्राइवाइटाइजेशन्था Lab? यहां रस्ता है आनि तरेशा कडई जानारी जी दिशाहा है ती दिशाई कूटि आ नगे है लिबरलाइजेशन ॥ हा तीन ही गोश्चन मदला परस पर संबंधा है तीक है अशे आनेक प्रश्ण तुम्हाला विचार ले जाओ शक्त तुम्हाला काही प्राब्ले मेनार नाही इत्वार इत्वास प्रुष्ण परस Arsen двух